Roses are red, violets are blue. आपने बोला ट्रैफिक लाइट्स, मैंने बोला नेक काम में देरी क्यों? <laughs> तो इस किडनी टचिंग स्टोरी के बाद चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो व्हाट्स अप गाइस, मैं हूं Sidhant, आप देख रहे हैं Trading With Sidhant. आज हम बात करने वाले हैं Traffic Light Setup की। मैंने लाइव किया रिसेंटली, उधर बोल रहे हो आप ट्रैफिक लाइट, मैंने कमेंट्स पढ़े, उधर बोल रहे हो आप ट्रैफिक लाइट। ठीक है, ट्रैफिक लाइट पे हम बात कर लेते हैं, देखते हैं कुछ इंप्रूवमेंट्स है नहीं है। This is gonna be my complete first impression. Video मैंने पहले देखा नहीं है, सो bear with me. तो this video is by Subhashish Pani ji, power of stocks channel से। इन्होंने दिल्ली के कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंट किया था यह स्ट्रैटेजी। पुष्कर राज जी ने कॉन्फ्रेंस किया था, वहां पे प्रेजेंट हुई थी। उस पर हम अपनी टिप्पणी देंगे, कुछ इंप्रूवमेंट्स है तो वो बताएंगे। नाउ लाइक ऑलवेज हम वीडियो को 1.5x की स्पीड पे देखने वाले हैं। टॉप साइड में आपको एक नोटपैड दिख जाएगा, वहाँ पे नोट्स लिख जाएंगे, वहाँ पे आप देख सकते हो क्या है, कुछ चेंजेस है, कुछ इंप्रूवमेंट्स है, क्या ऑब्जर्वेशंस है, वहाँ पे मैं नोट डाउन कर दूंगा। Now if you want to watch the full video the link is in the description. If you want to watch more such videos वो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। So without any further ado let's begin watching the strategy.
अच्छा अच्छा, मैं, मैं सिंप्लीफाइड कर देता हूं। आपने ट्रैफिक लाइट देखा हुआ है? येलो, येलो साइन का काम क्या होता है? अ, लगभग कुछ काम होता ही नहीं। रेड है तो भाई हम अगर आधे निकले हुए तो निकल जाओ, देखा जाएगा। काम दो चीजों का होता है, एक रेड और एक ग्रीन। फॉरगेट अबाउट योर।
मेरे को बाकी इंडिया का तो नहीं पता, बट पुणे में अच्छे टाइम रहा हुआ हूँ मैं, और पुणे में ट्रैफिक लाइट का बहुत यूनिक मीनिंग है। ग्रीन का मतलब होता है गो, येलो का मतलब होता है गो फास्टर, और रेड का मतलब होता है कि भाई दबा के भागो, सीधा फर्स्ट गियर पे लगाओ और फा करके निकालो गाड़ी को।
ओके देखो, आप फोन में वीडियो बनाओ, कुछ बनाओ, लिख लो थोड़ा सा। मैं हूं, मैं, मैं हूं, मैं हूं कि नहीं हूं?
फुल, फुल सदगुरु वाइब्स। क्या मैं हूं या मैं नहीं हूं, आप बताइए मुझे। I am not the body, I am not even the mind.
देखो, एक दो चीजें मैं बता रहा हूं आपको। इधर आप ट्रेडिंग सीखते सीखते मेरे पास आओगे, फिर एक दिन पैसा कमा लोगे, फिर मेरे पास आओगे, लेकिन आना तो पड़ेगा।
यार ये बात मेरे को एडमिट करनी पड़ेगी। सो ट्रेडिंग में मैं सीख, मुझे सीखते हुए भी काफ़ी टाइम हो गया है, यूट्यूब करके भी थोड़ा टाइम हो गया है, और यूट्यूब देखते हुए तो अच्छा खासा टाइम हो ही गया है। And I can, I can only see few people who are genuine. दो तो आपको पता, एक तो आपको पता ही है, Ghanshyam ji, he is hundred percent genuine, hundred percent as in जितना मुझे लगता है, अब इंसान के अंदर तो कोई देख नहीं सकता, but on YouTube he is a super genuine person. The second person that I feel is genuine is one of his prime students, which is mister Subhashish Pani. I feel is one of the most genuine person on YouTube out there.
जो रेस्पेक्ट हम लोग को नहीं मिला है, हर एक जगह आके प्लेटफॉर्म में बोलते हैं कि नहीं ट्रेडिंग से पैसा नहीं मिलता, नहीं मिलता। भाई मैंने पांच पांच करोड़ टैक्सेस पे किया है, कैसे बोल सकते हो तुम लोग? अब मेरा टैक्सेस पैसा टैक्स मतलब इनकम नहीं है। हाँ, 99% लोग लॉस कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कौन सा 99% इन्वेस्टर पैसा बना ले रहे हैं?
अगर आता नहीं भाई, अगर प्राइस हजार से पांच हजार जाने वाला है दस साल में, तो it has to move from intraday, yes और नो?
और ये बात देखिए गाइस, इन्वेस्टर्स काफ़ी बोलते हैं कि ट्रेडिंग से पैसा नहीं बनता। किस चीज़ से पैसा बनता है? Not in the market itself, पूरी ज़िंदगी में, लाइफ में देखो आप, कोई भी सेक्टर आप पकड़ लोगे, क्रिकेट ले लो, स्पोर्ट्स का कोई भी चीज़ ले लो आप, आप आई ए एस I P S का एडमिशन ले लो, आर्मी ले लो, इंजीनियरिंग ले लो, डॉक्टरी ले लो, कोई भी सेक्टर में हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट नहीं है। सब में ओवरऑल आप देखोगे ना, सो टॉप फाइव परसेंट हर जगह एग्जिस्ट करते हैं और टॉप फाइव परसेंट ही दबा के कमाता है। ये रियलिटी है। कैसे टॉप फाइव परसेंट? आप इंजीनियरिंग कॉलेज से कौन से कॉलेज में जा रहे हो ये भी तो मैटर करता है। हर इंजीनियरिंग कॉलेज का कट ऑफ अलग होता है, हर इंजीनियरिंग कॉलेज के कट ऑफ के बावजूद उसके बाद के जॉब प्लेसमेंट्स भी अलग होते हैं। तो आप सोच रहे हो फिल्टर आउट कैसे हो जाते हैं लोग, यहीं पे फिल्टर आउट होते हैं। बस आगे जाके लोगों को लगता है कि इंजीनियर भाई बन रहे हैं, कॉलेज का एक सिस्टम है, बना बनाया सिस्टम है, दैट्स इट। ये ट्रेडिंग में एक बस एक बना बनाया सिस्टम नहीं है, ऐसे लोगों को लगता है कि भाई इसमें कुछ गड़बड़ है, this is not safe. Just because you don't know it does not mean it is not safe. आज से बीस साल पहले लोगों को इंटरनेट के बारे में नहीं पता था, लेकिन काफ़ी लोग हैं जिन्होंने इंटरनेट कंपनीज में इन्वेस्ट कर दिया। एप्पल, अमेजॉन, फेसबुक जब भी आया उसमें किसी ने अगर शुरू में इन्वेस्ट कर दिया टेस्ला में, जब ये टेक्नोलॉजीज न्यू थी, जब किसको इसके बारे में पता नहीं था, कहाँ है वो लोग आज, किस लेवल पे हैं। So these things like trading early stages में इंडिया में लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। सो, आप जो देख रहे हो, you are still very lucky that you are into trading. ये जब पिकअप होगा ना, उसके बाद बाकी लोगों को टेंशन हो जाएगा। जिस दिन आप अपनी सक्सेस दिखाओगे लोगों को अपनी मेहनत से और दिखाओगे कि भाई मैं तो घर बैठे बैठे कमा रहा हूँ, जब इंजीनियर फ्रस्ट्रेटेड आएगा आपके पास, तब आप बताओगे कि हाँ भाई ट्रेडिंग से पैसा बनाया मैंने।
कहां से मूव करेगा? इंट्राडे में। अगर आपको आता है करो, यू हैव टू से कि नहीं मेरे को इंट्राडे नहीं आता है, मेरा इन्वेस्टिंग सही है। डोंट से कि नहीं भाई ट्रेडिंग से पैसा नहीं बनता। आप लोग एनर्जी अगर रहोगे रहेगा तो फिर मैं आपको बोनस भी दे सकता हूं। मैं थोड़ा पॉइंटर लिख लिया हूं क्योंकि भावनाओं में कहीं बह ना जाऊं तो उसके लिए तो, ओके, तो चलो मैंने थोड़ा बहुत पॉइंट कवर कर लिया।
फुल एनर्जी,
डायरेक्टली हम लोग चलते हैं सेटअप के ऊपर। सिंपल सेटअप है, आंख बंद करके दो मिनट के अंदर सीख सकते हो, फिर हम लोग क्रॉस चेक करेंगे। ओके, तो चलो हम लोग सेटअप सीखते हैं सीधा।
ऑलराइट, आंख बंद करके सीखेंगे हम।
मैंने जब आपको बोला traffic light setup, that means आपके माइंड में यह आ चुका है कि नहीं इधर रेड और ग्रीन, यस और नो। मैं फॉरगेट अबाउट टाइम फ्रेम, अभी ये समझने की कोशिश करो ये कौन सा कलर का कैंडल है। It's a black colour candle, okay. तो दैट मींस अगर पकड़ लो कि नहीं यहाँ पे मैं रेड कलर भर दे रहा हूं और बोल रहा हूं कि नहीं ये रेड कलर है, और कहीं पे एक ग्रीन कलर भर दे रहा हूं और बोल रहा हूं ग्रीन कलर, तो इतना तो आपको समझ में आता है कि नहीं ये रेड कलर कैंडल बन गया और ये ग्रीन कलर कैंडल बन गया, इतना तो समझ में आ गया। बस आप सेटअप सीख गए, आप सेटअप सीख गए, प्रूफ।
ठीक है, चलो guys, thank you so much for watching. अच्छा था आज का वीडियो, ज़्यादा कुछ इसमें चेंजेस या रिव्यू करने की हमें जरूरत पड़ी नहीं। सेटअप सीख लिया हमने, बहुत अच्छा सेटअप है। जब भी आपको ऐसा दिखेगा ट्रेड ले लो।
अभी आपका दिमाग खुला होना स्टार्ट हुआ है, ये क्या हो रहा है, डाटा कहाँ है।
अरे डाटा आप मेरे से आप लोग अच्छे पढ़ा सकते हो, डाटा आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूं, सब लोग देख रहे हैं। आपको कुछ ऐसे देखना है जो कोई नहीं देख रहा, और विच इज कॉमन सेंस। अभी मैं आपको कॉमन सेंस सिखाने वाला हूं। रेड ग्रीन समझ में आ गया? यस। अगर मैं बोलूं market में आपको पेयर ढूंढना है, रेड ग्रीन कहां दिख रहा है, आप ढूंढ पाओगे? तो पहले, पहले आपको थोड़ा सा बता देता हूं आपको। चलो पहले स्कैल्पिंग से स्टार्ट करते हैं, खत्म करेंगे इन्वेस्टिंग तक।
ट्वीजर का फील आ रहा है।
स्कैल्पिंग के लिए टाइम फ्रेम ऑब्वियस 1 मिनट। मैंने क्या बोला, आपको देखना है, पहला कैंडल छोड़ दो, 1 मिनट का पहला कैंडल बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी है, तो लिख दो पहला 9:15 कैंडल हम लोग देखेंगे नहीं, छोड़ दो, जाने दो, जिनको बहुत जल्दी है ट्रेड करने का उनको करने दो। हम लोग देखेंगे 9:16 ऑनवर्ड्स कैंडल देखेंगे, देखेंगे क्या उसके अंदर, ग्रीन रेड, खत्म। ट्रेड कैसे होता है देखना क्या है, पहले देख लो, ग्रीन रेड। ओके चलो चलते हैं चार्ट्स के अंदर ग्रीन रेड ढूंढने। पहले चल जाते हैं 25 जनवरी, फिर हम लोग रिसेंट चार्ट्स भी देखेंगे, so that you get an idea कि नहीं मैंने उस दिन 1 करोड़ कैसे कमा लिया, दैट टू कि बाइंग के अंदर, जो कि मैंने, मुझे याद है मैंने 2020 20 में ऑप्शन बाई किया था, वो भी 2 लाख से 60 बना था जब market नीचे गिरा था। आई एम होपिंग कि market और कब गिरे, मतलब sorry for the investors and all, but <laughs> market अगर 16,000 पॉइंट या 15,000 पॉइंट अगर एक महीने में गिर सकता है, बस आप इमेजिन करो कि नहीं 2-3 साल के अंदर ट्रेडर बन जाओ, एक महीना चाहिए आपका सारा पैसा रिकवर होने के लिए। या
रिकवर भाई आप अरबपति बन सकते हो। तो बेसिकली इन्वेस्टर के लिए वर्स्ट market होता है एक फॉलिंग market, और एक ट्रेडर के लिए सपनों का market होता है एक फॉलिंग market, बिकॉज फॉलिंग में सीधा सीधा ट्रेंड मिल जाता है आपको, और ट्रेंड में जितना पैसा बनता है ना ट्रेडर का, वो किसी और चीज़ में नहीं बनता है। तो आपने सुना होगा ना, ट्रेंड के साइड ट्रेड करो, साइडवेज market में मज़ा नहीं आता है, ऑप्शन बाइंग नहीं होती है। ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आप हवा हवा में मत निकाल दो। Trend is super important. If you don't know what a trend is, let me know in the comments, video बन जाएगी उस पर।
पेयर ढूंढना है, क्या आपको मिला यहाँ पे 1 मिनट में पेयर मिला या नहीं मिला? मिला पेयर?
ओके,
रेड कैंडल का दो पेयर का हाई या लो मार्क कर लो, दो कैंडल का 1 मिनट चार्ट पे हाई या लो मार्क कर लो, जहां जा रहे हो उसके साथ निकल जाओ। देखेंगे बहुत सारे एग्जांपल देखेंगे, अभी आपका माइंड काम नहीं करेगा जब तक मैं प्रॉफिट ना दिखाऊं। मैं बोल रहा हूं ना, मेरे को याद है कि नहीं जब मैं स्टार्ट किया था कि नहीं ट्रेडिंग से अच्छा पैसा बनता है, मैं लोगों
What the hell? How is this possible? मैं सडनली चाइनीज इंसान कैसे बात क्यों कर रहा हूं?
आपका जो मन में क्वेश्चन है ना एंड तक खत्म हो जाएगा, डोंट वरी। यहाँ पे अगर देखेंगे दो आपने ढूंढ लिया, पहला कैंडल छोड़ना है, उसके बाद दो पेयर आपको ढूंढना है, रेड और ग्रीन, बस मार्क कर लेना है लो, उसके बाद ट्रेड लेना है। Okay let's let's jump to next. उसके बाद समय राउंड कहाँ पे market क्लोज हुआ, let it let it okay आपको कहाँ पे दिख रहा है दो पेयर दिखा, दो पेयर दिखे, दो पेयर दिखा। नेक्स्ट डे भी एंट्री एग्जिट बताऊंगा, लेकिन रेड और ग्रीन दिख रहा है, इजी इजी रहा, रेड और ग्रीन आपको पेयर दिखा, ओके ये हो गया। इतना तो हो गया कि नहीं मैं एंट्री ले लूंगा जब क्रॉस करेगा। इन दिस केस हो रहा है, पहले से मैं आपको एक पॉइंट लिखा देता हूं, 3 ट्रेड्स ए डे लिख दो, 3 ट्रेड्स ए डे, आपका कुछ भी हो जाए दुनिया के अंदर 3 ट्रेड से ज्यादा आपको लेना नहीं है।
ऑलराइट,
यस क्लियर, ओके ये एक ट्रेड लॉस हुआ।
चलो एक बार अपन देखते हैं अपने वन मिनट पे आके थोड़ा सा इसको वेरीफाई करते हैं क्या सीन है। चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, स्टार्टिंग कहाँ हुआ दिन का? It started here. Alright, so holy shit, this cave रफली 90 पॉइंट्स। ओके, अनदर पेयर, ये लॉस, एक और पेयर, ये तो, कौन सा काउंट करेंगे अपन? अच्छा, maybe I think after a trend we have to look at it. यहाँ से, राइट? नहीं, ये फेल है। चलो ठीक है, थोड़ा सा और इसको समझना पड़ेगा बिकॉज फर्स्ट वाला चल गया है बट उसके बाद तो बहुत सारे अजीब से बन रहे हैं। Do we consider this a pair? ये रेड एंड ग्रीन, ये वाला, इसका तो ब्रेक नहीं हुआ। चलो ठीक है, थोड़ा सा और इसको हम समझते हैं।
आप बोलोगे कि नहीं सर मैंने यहाँ पे रेंज बना दिया था, यहाँ पे एक रेंज था, समवेयर इस रेंज पे था, यहाँ पे बाई किया, फिर सर क्या मैं सेल कर सकता हूँ? सेल कर सकता हूँ? अगर आपको सेल करना है करो, नहीं करना है तो पांच मिनट में शिफ्ट हो जाओ। पांच मिनट में भी आपको ढूंढना क्या है, इजी रेड एंड ग्रीन, पांच मिनट तो मिलेगा। और मैं आपको, मैं आपको प्रॉफिट दिखा ही नहीं रहा हूँ, ये प्रॉफिट आप रात को सोने नहीं देगा। और ये आते हैं लेकिन आप वेट नहीं कर पा रहे। पचास सौ हजार तीन सौ क्वांटिटी आप लेते हो और सोचते हो हर दिन प्रॉफिट चाहिए।
ओके, ये तो बहुत रेयर है।
रुको ना भाई, दो तीन दिन लॉस ले लो, एक दिन मिलेगा, बड़ा सा लेके जाओ घर, सो दैट लेक चार पैसा घर पे रहे। यस नो, यहाँ पे आप लोगों को बड़ा ट्रेड मिलेगा। ओके, तो वन मिनट चार्ट हो गया आपका। ओके, फिर अगर एक मिनट में आपका अगर ऐसा हिट होता है, फिर आपको पांच मिनट में स्विच करना है। आपको क्या देखना है यहाँ पे, पहला कैंडल इग्नोर किया, yes no,
Okay okay okay, तो इफ यू, ये 3 trades a day overall rule है। Okay, if you take an SL on 1 minute, switch to 5 minute, right? Then अभी 5 मिनट टाइम फ्रेम पे कुछ अलग रूल रहेंगे।
उसका बाद का दिन गैप डाउन खुला, इग्नोर किए। उसके बाद फिर आपको क्या देखना है, रेड और ग्रीन, पैसा मिला, मिल रहा है नहीं मिल रहा। चलो अभी रिसेंट में चले जाते हैं, चलो इतना हम लोग क्यों करते हैं, रिसेंट में चले जाते हैं। बैंक निफ्टी आज के डेट में क्या डांस कर रहा है, चलो अभी रिसेंट में चले जाते हैं,
Wait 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 wait, रेड और ग्रीन, वेट वेट वेट, क्या है ये?
चलो इतना हम लोग क्यों, पैसा मिला। उसका बाद का दिन गैप डाउन खुला, इग्नोर किए। उसके बाद फिर आपको क्या देखना है, रेड और ग्रीन,
फर्स्ट इग्नोर किया हमने, उसके बाद जो भी रेड है ये इसका लो तो ब्रेक हुआ है इधर, this is a loss, this is a loss right? और मैं कुछ गलत तो नहीं देख रहा? ये वाला है high and this is the low, so this thing is a break ना, ये तो एसएल है, बट ओके।
पैसा मिला, मिल रहा है नहीं मिल रहा। चलो अभी रिसेंट में चले जाते हैं, चलो इतना हम लोग क्यों करते हैं, रिसेंट में चले जाते हैं। बैंक निफ्टी आज के डेट में क्या डांस कर रहा है, विल सी। आपको दिखा, दिखा?
हम्म
आप बोलोगे एक ट्रेड लॉस हुआ, ठीक है, दूसरा ट्रेड इतना प्रॉफिट आपको 40,500 से लेकर 40,400 स्कैल्पिंग के लिए तो बहुत है, 100 पॉइंट, यस नो, बहुत है। और ये डिफिकल्ट डेज है, इजी डेज तो मैं बताता हूं आपको, ये तो डिफिकल्ट डेज है। चलो मान लेते हैं कि नहीं लॉसेस हुआ, उसके पहले दिन चले जाते हैं, कोई इशू नहीं। ये मैं 1 मिनट में दिखा रहा हूं, ओके, ये आपका 1 मिनट में चल रहा है। चलिए हम लोग चलते हैं, उसके बाद का पहला दिन चलते हैं। चलो समवेयर अराउंड कहाँ पे है स्टार्ट, कहाँ से हुआ था, लेट इट, कहाँ पे आपको मिला?
थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टाइप है ये, ये तो फिर क्लैरिटी नहीं है इसमें because, uh, let's see,
यस और नो? यहाँ
that's the red, ये सेकंड ग्रीन है, this is the first candle, this one, चलो ठीक है, it worked.
से आपको यहाँ तक 580 से लेकर 650 स्कैल्पिंग तो डन, 540 से लेकर 580 से लेकर 640 मिला, स्कैल्पिंग डन, वहाँ पे मिल गया, नीचे की साइड भी मिला कि नहीं?
Yes, yes, okay. Right off the bat I can say that this is a bloody difficult strategy. Difficult not because entry difficult है, एग्जिट डिफिकल्ट है इसमें, ध्यान रखिएगा। ये मेरा पॉइंट है, अभी लेट्स सी वीडियो में आगे क्या होता है, बट, um, इम्प्रूवमेंट या फिर अंडरस्टैंडिंग लिखते हैं अपन इस बार। अंडरस्टैंडिंग हमारी रहेगी कि एग्जिट इज डिफिकल्ट बिकॉज इतने तेज मूव में, चलो आपने यहाँ पे किया entry, at this point I can write in bold letters कि ऑप्शन का जो आपका एंट्री प्राइस रहेगा बहुत महँगा आएगा आपको। ऑलराइट, एंड और एक चीज़ देखो, यहाँ पे कितना मस्त खेल खेला है। प्रीवियस डे हाई, आज का पहले कैंडल का high, both have been broken. Why would you not hold this trade? Why would you not hold this trade? Right? So logically आपको कुछ चीज़ें इस पे देखनी पड़ेगी। Of course if you are scalping, वो एक फील की बात हो जाती है। स्कैल्पिंग पे एग्जिटिंग इज आपके फील पे डिपेंड करता है। Exiting is not easy when you scalping, ठीक है। सो यहाँ पे ये जो क्लोजिंग हो गई है ना, मे बी वुड से कि चलो ठीक है, यहाँ क्लोजिंग हो गया, अपने को जल्दी क्लोज करना था, वहाँ पे आप क्लोज कर दोगे। सो 580 के आसपास आपकी बाइंग रहेगी, समवेयर अराउंड 620, 40 पॉइंट आपको मिलेगा इसमें मैक्स टू मैक्स। बट उसमें भी जितने स्पीड से ये जाएगा, ओपनिंग है, अ, ठीक है, 15 पॉइंट मैं आपको दे सकता हूँ इसमें। आई मीन 15 पॉइंट आपको मार्केट दे सकता हूँ, मैं कौन होता हूँ देने वाला, बट या दैट्स व्हाट आई वुड से।
अरे यार क्या आपको, मैं जानता हूँ एक्चुअली ये साइलेंट क्यों है, डाइजेस्ट नहीं हो रहा है। मैं बोल रहा हूँ ना, मेरे साथ जो ट्रेड करेगा उसको एक दो दिन डाइजेस्ट नहीं होगा, तीन दिन बोलेगा भाई तू सिखा दे क्या कर रहा है, और आपके साथ यही चल रहा है अभी। ओके, यहाँ पे क्या है, आपको नहीं लग रहा है यहाँ पे आपको मल्टीपल एसएल हिट हो रहा है? दो एसएल हिट हुआ, यस और नो? दो एसएल हिट हुआ, एक और बाकी है, हम कहाँ चले जाएँगे? अगर दोनों साइड एसएल हिट हुआ लिख लो, दोनों साइड अगर एसएल हिट हो चुका है आपको 5 मिनट में स्विच कर जाना है, चुपचाप चले जाओ 5 मिनट में, यस और नो? और 1 मिनट देख के दिमाग खराब मत करो, 5 मिनट में चले जाओ। ये समझ में आ गया? आपको नहीं दिख रहा है यहाँ पे रेड और ग्रीन, पैसा मिला?
हम्म, नहीं,
मिला? मिला कि नहीं? चलो 5 मिनट में चले जाते हैं।
नो, कहाँ मिला, कैसे? आई मीन एसएल कैसे लगा आप स्कैल्पिंग में? एसएल आप क्लोजिंग पे लगा रहे हो, क्या कर रहे हो? Uh, because check this out, that's the low, this is the entry, ये तो गया ना, लो तो ब्रेक हो गया इसका। Maybe we need some clearer rules because I wouldn't suggest you to do this right now. ये है आपका entry price somewhere here, this is your SL, SL cut चुका है।
5 मिनट में आपको ढूंढना क्या है? रेड ग्रीन, कहीं से भी कोई भी चार्ट आपको रेड ग्रीन ढूंढना है, यस और नो? मिला? और जाते हैं, आप जहाँ पे भी बोलोगे मैं वहाँ जाने के लिए रेडी हूँ। मिला कि नहीं मिला?
पांच मिनट में। और ये सारे ट्रेड्स
अब इसमें विक टू विक है, बॉडी टू बॉडी है, red green. Okay, for now let's, let's consider only पहले रेड फिर ग्रीन, ठीक है। ऑपोजिट साइड उन्होंने एक बार मेंशन किया था, but right now we are considering, ठीक है, वो लिख देता हूँ, consider red first then green. Okay, पहले ये कंसिडर करते हैं अपन, let's see what happens then. Okay, अब इसका क्या मार्क्ड है, रेड एंड ग्रीन, इसका हाई और ये क्या मार्क है भाई, जल्दी नहीं किया है, अंडरस्टैंड, लाइव परफॉर्मेंस था ये।
है, ये सारे
सो लो ऑफ दिस, इसका हाई ब्रेक, चलो ठीक है, तो क्लियर का ट्रेंड था।
कहां से 40,800 से 41,000 तक पहुंच चुका है। मैं स्क्रीन आगे नहीं बढ़ा रहा हूं, इतना भी खुश रहो।
हम्म,
मिला कि नहीं मिला? अब बोलो एक मिनट मेरे को बहुत डर लग रहा है, मैंने आपके लिए सेटअप दिया है, पांच मिनट में करो, same red green red red green, खत्म। टेंशन है इसके अंदर? टेंशन है कुछ? मिलेगा तो मिलेगा। और रेड ग्रीन के अंदर कितना कैपिटल चला जाएगा आपका, ज्यादा एनालिसिस करोगे तो ज्यादा कैपिटल जा रहा है।
दोनों ही हैं।
यहां पे तो आपको पता है कि भाई पचास साठ सौ पॉइंट जाएंगे, क्या ही जाएंगे। यस सर नो? ये तो हो गया पांच मिनट। चलो आप और कोई डेट देख लो, ये तो दो तीन दिन दिखा रहा
मैंने लास्ट फाइव ई एम ए का भी वीडियो बनाया था, वहाँ पे काफ़ी सज्जन लोग आके बोले थे कि नहीं भाई प्रीमियम का है, ये है वो है, पचास साठ सौ पॉइंट, ये बैंक निफ्टी की बातें हो रही है, यानी प्रीमियम में तीस चालीस पचास point. Okay, so remember that
हूं, कोई भी डेट
पचास से भी ऊपर हो सकता है, because this is one minute and one minute is fast. Vega होता है एक प्लेयर, वीगा, वीगा यानी कि कितने तेज़ी से मार्केट ऊपर जा रहा है, वॉलेटिलिटी। एक होता है गामा, डेल्टा कितने जल्दी से चेंज हो रहा है, ये सब एस्पेक्ट्स होते हैं ऑप्शन के अंदर, यानी कि जितने स्पीड से जाएगा ना वो भी मैटर करता है।
देख लो। ओके, आज option buyer you should not miss the trending day, yes और no? Option buyer trending day miss नहीं करना चाहिए।
true.
ये ट्रेंडिंग डे पैसा मिला, यहां पे भी पैसा मिला, उसके बाद का दिन देखेंगे रेड ग्रीन अगर आप देखोगे पांच मिनट में यहां पे भी पैसा मिला, और ये एक्सपायरी डे था।
हम्म।
अगर आप
Now here he marked the low of the red, इसके नीचे क्यों नहीं? क्लैरिटी चाहिए अपने को।
और जब पांच मिनट में आप देख रहे हो, you can consider the nine fifteen candle also. क्यों? क्योंकि वो नाइन फिफ्टीन से लेकर नाइन ट्वेंटी का बना होगा, यस नो? तो आपको ढूंढना क्या है भाई, दो पर्सन मार्केट के अंदर फाइट करते हैं, एक है बुल एक है बियर।
हाँ, वो तो ठीक है।
स्मॉलर टाइम फ्रेम में लेट देम फाइट। एक बुल कैंडल आ गया, बियर कैंडल आ गया, I will wait for the breakout. Simple, traffic light, green red and then go, easy. पांच मिनट में हो रहा है कि नहीं हो रहा है? पैसा मिला नहीं मिला?
सुभाषिश जी भी पुणे के हैं, green red and then go, red green go नहीं,
अभी हम लोग फिफ्टीन मिनट में चले जाते हैं। आप कहां, मैं बोल रहा हूं, आज रात कितने लोग सोने नहीं वाले, इसको बैकटेस्ट करने वाले हैं? कितने लोग बैकटेस्ट करोगे? सोने दूंगा ही नहीं मैं आपको, बस बोल रहा हूं ना कि नहीं टाइम कम है एंड ऑल, आप सो ही नहीं सकते।
गंदी बात हो गई भाई।
पैसा पहले मैं पैसा दिखाऊंगा फिर सिखाऊंगा पैसा बनता कैसा है, तब मजा है। और एक, और एक प्रीवियस ढूंढ लेते हैं, जो भी दिन का आप जाओगे, क्या यहां पैसा बना रेड ग्रीन, उसके बाद का दिन मिला नहीं मिला?
हम्म, नहीं, सो ये वाला देख के मुझे क्लैरिटी आ चुकी है कि he does mean the extremes high and low, तो because he clearly said mark there high and low, तो हाई एंड लो है।
बैंक निफ्टी, निफ्टी तो मैं आया ही नहीं हूं। चलो फिफ्टीन मिनट चार्ट चले जाते हैं। आप सेटअप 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 ढूंढते रहते हो और मैं बोल रहा हूं कि नहीं सेटअप हर जगह है। यहां पे मिला आपको, ट्रेंड मार्केट का पता नहीं है कहां चल रहा है। चलो हम लोग डेली चार्ट में चले जाते हैं। अभी मार्केट में चलो, क्या बना है?
रेड ग्रीन बना था नहीं बना था? बना था नहीं बना था? मैंने बस तीन बजे थोड़ा सा शॉर्ट कर लिया क्योंकि क्लोजिंग थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा था। मैंने आपको ये भी बताया था एम पैटर्न है, साफ सेलिंग आ सकती है, यस और नो। और ऐसा कैसा हो गया आठ सौ पॉइंट खुल गया। अभी आपको market कहां जा रहा है, अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा कहां जा रहा है market, wait for a green and red, wait किए, पैसा मिला, पैसा मिला। आप कौन से, आप मुझे बोलना कहां पे मैं स्टॉप करूंगा, कैंडल को मैं पीछे लेके जा रहा हूं, आप बोलना कहां पे मैं स्टॉप करूंगा, उसी डेट से देखेंगे। वन टू थ्री, बोलना स्टॉप कहां करना है। रेड ग्रीन मिला। अरे आप यहां अगर एसएल ढूंढ रहे हो, मैं आपको बता रहा हूं what about this one. आप अगर यहां एसएल ढूंढ रहे हो, मैं बोल रहा हूं आप, आप एसएल ढूंढना, मैं जब पढ़ाता हूं ना, लोग ना एसएल ढूंढना स्टार्ट करते हैं, प्रॉफिट तो सामने दिखते हैं। जब आप ट्रेड करते हो लॉसेस सामने दिखते हैं। आप देखिए ना ट्रेडिंग के अंदर जब मैं ट्रेड करता हूं, मैं पोजिशनल ट्रेड ज्यादा करना स्टार्ट कर दिया हूं,
लेकिन कहाँ बुक करेंगे हम? I mean, is there a logical exit to this? Sorry guys, because मैं इस पर ज़्यादा कुछ बोल ही नहीं पा रहा हूँ because इसमें क्लैरिटी ही नहीं है इस सेटअप पे कुछ। फॉर एग्जाम्पल ये अगर हम माने रेड ग्रीन तो इतना सा प्रॉफिट और ये SL, that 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 doesn't make sense. तो अगर ये मूव हम कंसिडर कर रहे हैं तो यहाँ से वो क्यों ना एक्सपेक्ट करें मूव। इनफैक्ट ये तो पैंतीस हज़ार के लेवल से है ये, है ना, तो पैंतीस हज़ार के नीचे जाके पलटा है। सो अब ये यहाँ तक कैप्चर करेंगे, why why don't we hold it? Score हो सकता है यहाँ से एक रिट्रेस करके और जाएगा, हम एक्सपेक्ट क्यों ना करें? Like what maybe one thing we can consider is जब तक मोमेंटम दिख रहा है, let's say यहाँ से हमने बाई किया है, तो जब तक ग्रीन कैंडल्स बनते आ रही हैं, ग्रीन क्लोजिंग्स मिलते आ रही हैं, maybe until then, alright. But remember हमने एक ट्रेड देखा था जहाँ पे स्कैल्पिंग हुई थी, चालीस पॉइंट ऊपर जाके दो हाइस ब्रेक करके नीचे क्लोज कर दिया था, उसके बाद एक रेड बन गई थी। So if you use that setup also, तो वो red is coming back inside, मतलब वो लॉस में हो जाएगा आपका, मतलब छोटा सा लॉस होगा आपको। So let's see, one thing that I can feel right now is जब तक सेम कलर बन रहा है, जिस डायरेक्शन का आपने ट्रेड लिया, जब तक सेम कलर की कैंडल्स क्लोज हो रही हैं, तब तक कीप होल्डिंग द ट्रेड।
लेकिन हर एक टाइम फ्रेम में ट्रेड करना जानता हूं क्योंकि I know जब तक रिस्क टू रिवॉर्ड सही है कुछ नहीं हो सकता। होगा कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा, मैं भी लॉस करूंगा। It's because of my psychology, not for the market. Market को ब्लेम नहीं कर सकते, market आपको नहीं दे रहा है, मुझे क्यों दे रहा है? क्यों मैं market को कुछ एक्स्ट्रा दे रहा हूं? नहीं, इट्स जस्ट डिसिप्लिन, कॉन्फिडेंस और प्रैक्टिस। समझ में आ रहा है? ये आपको रेड ग्रीन दिखा, प्रॉफिट मिला। अच्छा चलो ये ट्रेंड आपने मिस कर दिया, आप बोलोगे कि नहीं सर मैंने ये ट्रेड मिस कर दिया, भूल जाओ, ये ट्रेड भूल जाओ, आपके अकाउंट में आया। फिर यहां पे आपको रेड ग्रीन दिखा, फिर आपने ये ट्रेड बोला ये भी मिस कर दिया, आपको रेड ग्रीन यहां दिखा, कहीं तो बना लो भाई। समझ में आया नहीं आया? और एक जगह चलो चलो निफ्टी, निफ्टी थोड़ा सा चलते हैं, कहीं पे भी आप, आप बोलोगे इसके बीच में लेट्स गो हियर, आप बोलोगे यहाँ पे, आप बोलोगे यहाँ पे, कहीं ना कहीं जहां पे पेयर आपको दिख गया रेड ग्रीन, बस रेंज बना दो और बैठ जाओ। वहां पे दो फाइट कर चुके हैं, आपका काम कुछ नहीं होना, उसके साथ निकल जाओ। उसके बाद न्यूज आए, ब्लास्ट हो जाए, फॉल हो जाए, हु केयर्स।
तो ये पर है, This is a pair, ये पेयर है, ये एक पेयर है, these two. सो इसके नीचे एक और ट्रेड बन जाएगा अपना। This is a pair. For now let's, let's keep it at that कि जो लेटेस्ट पेयर बनेगा विल, इसको मैं विथ साथ ही साथ आपके इम्प्रूव कर रहा हूँ। Um, whatever is the latest pair we'll consider that. For example, for example let's say ये बड़ा पेयर ना, यहाँ पे ये देखिए, ये एक बड़ा पेयर है, ये ग्रीन है, ये एक रेड है, बड़ा सा पेयर हो गया। तो इसके बाद क्या हुआ, ये हो गया लेटेस्ट पेयर। इसका जब ब्रेकआउट होगा हम इसको कंसिडर कर देंगे अब, ठीक है। तो ये ब्रेकआउट हुआ, एस एल, एस एल हो गया एक, उसका दूसरी साइड ब्रेकआउट होगा, दो एस एल हो गए, उसका तो हम वन वीक पे चले जाएंगे। <laughs> ये मजाक कर रहा हूँ, बट उसके बाद हम टाइम फ्रेम बढ़ा देते हैं। I think that's what we looking at. But ये तो खैर डेली पे देख रहे हो आप, तो डेली पे the rules will slightly vary. मैं इसको फाइव मिनट्स या वन मिनट पे करके वापस एक बार आपके साथ once this video is done, ये वाली वीडियो खत्म हो जाती है, then हम अपने, अपने चार्ट पे जाके एक बार इसको बैक टेस्ट करेंगे।
Understood the point of percentage कि नहीं कितना पॉइंट मिल सकता है। मैं इसलिए आपको बड़ा टारगेट हमेशा देता हूं, सो दैट मुझे पता है आपको अगर वन इज टू टेन का बताऊं आप वन इज टू थ्री में निकल जाओगे। कोई लोग मुझे मैसेज करते हैं कि नहीं सर ट्रेल सिखा दो, कंट्रोल नहीं होता सर, इतना प्रॉफिट बाद में देखते हैं, रियलाइज होता है कि नहीं सर छोड़ दिया, ट्रेल सिखा दो। ये इजी लगा? यस और नो? कितने लोग ऑप्शन बाइंग करना चाहते हैं? आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, लास्ट टाइम एक्सपायरी पे कित-, अ, 500 पॉइंट से ज्यादा कौन से डे पे गिरा था, कौन बता सकता है? डेट? आवाज नहीं आ रही। आप समझ रहे हो इशू क्या है? आपको बनना तो बायर है, लेकिन जिस दिन एक्सपायरी में 500 पॉइंट गिरा है आपको पता नहीं है। और, और मैं लास्ट बता रहा हूं, आप समझ रहे हो? चांस नहीं है, 500 पॉइंट नहीं था, 500 पॉइंट जनवरी 28 को गिरा था, या फिर जनवरी मंथ में एक हुआ था।
पिछली एक्सपायरी बता
600 पॉइंट मार्केट ऊपर गया था, गिरा नहीं था, ऊपर गया था। 1000 पॉइंट कब हुआ था, कौन बता सकता है 1000 पॉइंट कब हुआ था? 16 जून को लास्ट ईयर 1000 पॉइंट मार्केट गिरा था। क्या आपने पैसा कमाया उस दिन? याद नहीं, मेरे को याद है, मैंने कमाया था। आप अगर ट्रेडर हो, ये लाइफ में ध्यान में रख लो, 500-600 पॉइंट मोमेंटम कभी मिस नहीं होना चाहिए, कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, मिस नहीं होना चाहिए। इंट्राडे में एटलीस्ट, इंट्राडे में 1000 पॉइंट गिरने वाला है और अगर आप बोलोगे मुझे 100 पॉइंट का प्रॉफिट चाहिए तो खत्म ना। आप 100 पॉइंट यहाँ बनाओगे, बाकी साइड वाइज में 30 30 40 40 दे दोगे मेरे को, और मेरे कमीशन, ब्रोकर, कोर्स सेलर, उनका पैसा बढ़ता जाएगा, ब्रोकर का बढ़, आपका कैसे बढ़ेगा? एक बड़ा प्रॉफिट तो लेके आओ। मैंने आपको क्या बोला, 3 ट्रेडेड है, इससे ब्रोकर को पैसा नहीं मिलेगा। कैसे? 3
नहीं, ऑप्शन बायर के लिए ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब बड़े मूव्स होते हैं ना, वो कैप्चर करना आप सीख जाओ। But here is where Ghanshyam ji is the king of option buying in Bank Nifty. मतलब उनके लिए दिन साइडवेज हो, ट्रेंडिंग हो, जो हो, वो पैसा कहाँ कैसे निकालना है वो जानते हैं। But this point I really agree with कि आई मीन आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है कि कौन से दिन हुआ है, कौन से दिन नहीं हुआ है, दैट्स ओके। वो डेट से ऐसा कोई स्पेशलिटी मिलने नहीं वाला आपको, बट उसके पहले पैटर्न्स क्या हुए ये आपको ध्यान में रखने ज़्यादा ज़रूरी है फिर प्राइस एक्शन या फिर टेक्निकल एनालिसिस ट्रेडर।
दिख रहा है आपको? यहां तो छोड़ ही दो, यहां पे आपको दिखा पेयर, पेयर दिखा, नीचे तो छोड़ ही दो। पैसा मिला है नहीं मिला है? कितना दिमाग लगा आपका? अभी आपका दिमाग कहां लगेगा पता है भाई? कंट्रोल कैसे करो?
हम्म, एक बार चलते हैं हम अपने चार्ट पे, लेट्स वॉच। सो हम वन मिनट पे आ गए हैं। What are we considering here? Keep holding the trade until same colour candles are form, whatever is the latest pair will consider that. ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं लेटेस्ट सेवनटीन्थ मार्च का ही देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। यहाँ पे हमने स्टार्ट किया है, for example if we enter below this, ठीक है, ये पहला पैर दिख रहा है, ये पहला पैर नहीं है टेक्निकली, पहला पैर है टेक्निकली ये, ठीक है, ये अपना पहला पैर है। दिस इज आवर एंट्री। यहाँ से हम होल्ड करना चालू करेंगे, red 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 green, this is our exit. ठीक है, तो ये कितने पॉइंट्स का है, सो लेट्स मेजर दैट। पहला ट्रेड हमारा प्रॉफिट रहेगा, maximum three trades a day, right. So first trade if we took, हमें प्रॉफिट हो जाएगा चालीस पॉइंट का। ओके, चालीस पॉइंट का प्रॉफिट हुआ है एंड टोटल लो इसने बनाया है एक सौ ग्यारह पॉइंट का, लेकिन फर्स्ट मूव का इसका लो है लगभग नाइन्टी पॉइंट्स का। सो नाइन्टी पॉइंट्स का लो है, चालीस पॉइंट का प्रॉफिट है फर्स्ट ट्रेड में। ओके, ठीक है, फिर सेकंड देखते हैं हम लोग, क्योंकि ये ट्रेड तो खत्म हो गया, इस ट्रेड में बार बार आप ट्रेड तो लोगे नहीं। इस मूव को हम कंसिडर नहीं करेंगे, हम यहाँ से कंसिडर करना चालू करते हैं। लेट्स से ग्रीन रेड ग्रीन, चलो ये यहाँ होगा ट्रेड, बिकॉज ये ग्रीन के हाई पे नहीं लेंगे हम, इस रेड के हाई पे लेंगे एक एंट्री। ठीक है, तो ये पूरा मूव ही हटा देते हैं हम, यहाँ से कंसिडर करते हैं इसको, ये वाला मूव हम कर देते हैं डिसरिगार्ड यहाँ से पूरा। ठीक है, क्यों डिसरिगार्ड कर रहे हैं? बिकॉज ये बीच में आप क्या करोगे, अगर ये वाला मूव कंसिडर करना है तो ये सब हटा देंगे ना, तो वो सब नहीं कर सकते। हमने एक ट्रेड ले लिया, एग्जिट हो गया, नेक्स्ट चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब ये मूव खत्म, निकल गया। Okay, so first time green and red ये बना है, इसके हाई लो पे मैटर करेंगे। ठीक है, अब उसके बाद ये बन गया, ये वाला बन गया है, तो अब हमारे लिए ये प्रीवियस मैटर नहीं करता, एनीवेज यही कंटिन्यू करेगा। नेक्स्ट क्या बन गया, रेड बना, फिर ग्रीन बन गया। So this is our buy entry. यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा एक एसएल हो जाएगा। यहाँ सिंपल जैसे हमारा एक एसएल कट गया, खत्म, फर्स्ट एसएल डन, एक एसएल हो गया, then will wait again, red green. Now here is our buy. यहाँ जो बाई हुआ है सेकेंड, ओके ये देखो यहाँ पे जो आपका बाई होगा, this is given a decent profit, लेकिन ये अगर हम अपने क्लोजिंग के रूल को फॉलो करेंगे तो ये ट्वेंटी थ्री पॉइंट्स दिया है इसने। क्लोजिंग का रूल क्या है, ऑपोजिट कलर की अगर कैंडल बन गई, अगर हम उसको फॉलो करेंगे तो कम पॉइंट्स दिए हैं, लेकिन अगर हम पूरा मोमेंटम पकड़ेंगे तो एट्टी पॉइंट्स दिए हैं। हम्म, देखो एक मिनट पे नहीं, एक मिनट पे ही हैज़ टू टेल यू कि इसमें क्या करना है। चलो पाँच मिनट पे इसको देखते हैं, बिकॉज एक मिनट पे तो नहीं हो पाएगा, मतलब इतना आसान नहीं है। आई मीन पॉसिबल है, बट ये Traffic Light Setup नहीं करो एक मिनट पे, this what I would suggest you. So यहाँ से हुआ है हमारा फाइव मिनट्स पे, एंड, uh, ये जो हम कंसिडर कर रहे थे ऑपोजिट वाला कैंडल, uh, ये I don't think this rule can not be applied, तो ये रूल गलत हो गया, दैट डजेंट मेक सेंस। तो हमें बेसिकली स्विंग्स को देखना पड़ेगा। स्विंग्स क्या है, जस्ट कंसिडर थ्री थिंग्स। आप जहां भी एंट्री एग्जिट ले रहे हो, L D H C L strategy जो है ना, last day high low close, so previous day high, previous day close, sorry previous day close, previous day high, and previous day low, ठीक है। ये तीन फैक्टर्स आपके टारगेट्स रहेंगे, सिंपल, ठीक है। मतलब आप अगर ऑप्शन बाइंग कर रहे हो so target booking is very important, T A R G T, it's, it's very important. अगर आपको होल्ड करना है तो डिफरेंट स्टोरी। देखो हज़ार पॉइंट कमाना है ना तो पहले दस पॉइंट कमाना सीखो कि मार्केट से दस रुपये कैसे लेके जाना है। मतलब प्रीमियम की बात कर रहा हूँ मैं, ऑप्शन में आप प्लस टेन रुपीज़ का प्रीमियम नहीं कमा पाते, यानी कि अगर बैंक निफ्टी लोगे तो ढाई सौ रुपये प्लस में आने में मुश्किल हो जाती है आपको, लेकिन लॉस देने के टाइम पे आपको पचास रुपये लॉस देने में प्रॉब्लम नहीं होता है। सो फर्स्ट डू दिस, ये अपने आप इसमें हो जाएगा। This is a complete game of confidence, ये और किसी चीज़ का गेम नहीं है, और कॉन्फिडेंस आता है छोटे छोटे प्रॉफिट से, ठीक है। So this is what I would suggest, previous day high, low and close आप यूज करो एज योर एग्जिट्स, ठीक है। अब previous day high low close कैसे डिसाइड करना है, डिसाइड नहीं करना आपको, बस आप डेली पे आओगे, look at this candle, what is the high, this is my high, what is the low, this is the low, what is the close, ये अपना क्लोज, ठीक है। ये तीनों लेवल्स आपके मार्क्ड रहेंगे चार्ट पे। फॉर एग्जाम्पल अभी करंट मार्केट का ही देख लेते हैं, ठीक है। या तो लेट्स से ये कैंडल अब बनने वाली है, तो लास्ट डे का हाई, लास्ट डे का लो एंड लास्ट डे का क्लोज यहाँ पे हमने मार्क कर लिया। अब हम आएंगे फाइव मिनट्स पे, नया दिन खुला है, सो नए दिन पे क्या होगा, हम यहाँ पे लेंगे एक शॉर्ट एंट्री, इस जगह पे हमारी एक शॉर्ट एंट्री होगी और S L is gonna be this, it's two thirty two points, you can't take that on five minutes, but just for the sake of understanding हम वो करते हैं। Now we can take this entry, why, because last day high के भी अंदर आ गया, ग्रेट। सो नेक्स्ट टारगेट हमारा है लास्ट डे का क्लोज, ओके। सो हमारे को risk to reward one is to one का मिला है लगभग if you trade on a five minutes, ठीक है। So we book targets at last previous day high, PDC and PDL, last day high, close and low, ठीक है। ये हमें मिला है फाइव मिनट्स। चलो वन मिनट पे देखते हैं कि इसका क्या हुआ है। If you do this on one minute, if you follow the same rules, in that case also यहाँ पे हमारा ट्रेड रहेगा, दिस इज, ये जो रेड कैंडल है इसका ब्रेक पे, ये एक दो कैंडल कंसिडर कर रहा हूँ मैं, एंड हमारे को उसमें भी अगर टारगेट चाहिए तो we have gotten around one is to one point two four, decent है। अगर आपको चाहिए और होल्ड कर सकते हो आप कि नहीं मेरे को ये तो काफ़ी पास था, maybe it's not gonna work, because देखो लास्ट डे हाई से ही पलटा है ये वन मिनट पे। Alright, so if you are scalping you can take a re entry, not an issue. यहाँ पे हमें फ्रेश वन इज टू फाइव का टारगेट मिला है, right, and this is done, then next target you can look for last day low. अब देखिए गाइज, इसमें एक एडवांस कॉन्सेप्ट ये है, आप swing to swing target trail कर सकते हो। ऑलराइट, स्विंग टू स्विंग यानी ये जो प्रीवियस स्विंग था, this is a clear cut booking area. यहाँ पे देखो प्रीवियस स्विंग पे बुकिंग करनी होती है आपको टारगेट, बट ये आइडेंटिफाई नहीं होता है, राइट, इतना आसान नहीं है इसको आइडेंटिफाई करना। तो चलिए एक और हम देखते हैं चार्ट पे। So we have seen एक दिन का। अब हम चलते हैं, ये जिस दिन कैंडल बनी उसके पहले क्या था, last day high, last day का ये हो जाएगा लो, एंड ये है लास्ट डे का close. Great. So right off the bat हम पहले चलो वन मिनट पे देख लेते हैं, फिर फाइव मिनट्स, पहले फाइव मिनट्स देखते हैं, वन मिनट और कूल दिखता है बाद में देखेंगे। So which is the day, this is the latest one, ये वाला दिन है, राइट। सो इसका शुरुआत कहाँ पे है, nine fifteen somewhere here. This is the first candle, one two, इसका लो ब्रेक हो गया है। अब सिंस ये लो नीचे ही गया है, then you look for psychological numbers, hundred के मल्टीपल्स। ये कहाँ पे एट थ्री एट, तो आठ सौ तो काफी क्लोज है, will book at seven hundred. Okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, राइट। सो और द क्लोजेस्ट प्रैक्टिकल मल्टीपल ऑफ हंड्रेड, ठीक है, मतलब एग्जैक्ट सात सौ पे नहीं, आप, अ, अगर ऊपर से आ रहा है तो सात सौ बीस पे बुक कर दोगे, ट्वेंटी पॉइंट्स, ठीक है, मल्टीपल हंड्रेड प्लस माइनस ट्वेंटी, ठीक है। नाउ सो यहाँ हमारी एंट्री होगी जस्ट बिलो दिस। होपफुली ये चीज़ आपको समझ में आ रही है मैं कौन से दो कंसिडर कर रहा हूँ, ये दो कैंडल कंसिडर कर रहा हूँ क्योंकि बिकॉज हम अगर पाँच मिनट का देख रहे हैं we can consider first candle as well, ये उन्होंने कहा था। This is the first candle of the day, previous day high low mark हो गया है, ये लाइन हटा देंगे, these two are the lines, previous day high close low का। अगर वो नहीं चाहिए इसका एक सिंपल तरीका, यहाँ सी पी आर लगा देंगे, वहाँ पे भी दिख जाएगा हमें, कोई दिक्कत नहीं है। सी पी आर में मैं खाली ये सब हटा देता हूँ और P D previous day high previous day low यहाँ से मार्क हो जाएगा, ठीक है। सो ये जो डॉटेड लाइंस दिख रहे हैं आपको, those are previous day high and low, ठीक है। That's also pretty easy, confuse मत हो जाइए उस पर। सो फ्रॉम दैट यहाँ हमारी एंट्री होगी जस्ट बिलो दिस वन, हाँ जस्ट बिलो दिस वन हमारी एंट्री होगी, but since that is broken now उसके बाद दिस इज आवर एंट्री, ठीक है। This is our S L, again two sixty point, थोड़े थोड़ा बड़ा हो जाता है अगर हम सीधा हाई और लो का एस एल लगाएंगे, काफ़ी बड़ा हो जाता है ये। और यहाँ से अगर हम नेक्स्ट टारगेट पकड़ेंगे तो ये एंट्री कितने हैं, एट फोर्टी सिक्स पे एंट्री है रफली, सो सेवन हंड्रेड एंड ट्वेंटी के आसपास हम पकड़ेंगे और ये बहुत छोटा हो जाता है, राइट। रिस्क रिवॉर्ड इसमें हमारा जम नहीं रहा, तो रिस्क रिवॉर्ड इसमें अगर वन इस टू वन देना है, मार्केट ने वन इस टू वन भी नहीं दिया हमें, राइट। सो फाइव मिनट्स पे नॉट दैट ग्रेट, बिकॉज ये तो खैर अगर सेलिंग मार्केट होता है ना तो वॉलेटिलिटी अपने आप ही बढ़ जाती है, ठीक है। तो थोड़ा और पीछे जाके देख लेंगे, which can give us a clearer picture of the day, right. So this is the first one, यहाँ पहला है और ये पहला Traffic Light बना है। This is gonna be a buy entry one minute पे।
वन मिनट पे बाई एंट्री इधर हो गई है and our target will be what, previous day का क्लोज, ठीक है। सो यहाँ पे एंट्री हो गई and this is gonna be a target, ठीक है। This is good, one is to one का हमें टारगेट मिल गया। सो सो फार जितना दिख रहा है मुझे based on these strategies, one is to one के टारगेट आपको मिल रहा है और यहाँ सौ पॉइंट का टारगेट मिला है, which is pretty good. One is to one के आपको टारगेट मिल रहे हैं, which is which is pretty good, nothing to worry about. उसके बाद चलिए हम सेकंड ट्रेड देख लेते हैं। Beyond this if you look at a second trade, after our target is booked, हमने टारगेट यहाँ कहीं बुक कर लिया, तो इसके बाद हम दो चार कैंडल रुक जाएंगे। This is the clear next setup. इसके बाद हम एक सेल साइड का ट्रेड देखेंगे, अगेन समथिंग लाइक दिस, ऐसा कुछ सेल साइड का ट्रेड रहेगा। And technically this is the first target, previous swing जो था ये अपना पहला टारगेट रहेगा, अगेन वन इज टू वन। तो इसमें वन इज टू वन काफ़ी आसानी से मिल जा रहा है। Notice this thing guys, one is to one बढ़िया से मिल जा रहा है आपको। यानी अगर इसमें आपकी एक्यूरेसी थोड़ी सी भी अच्छी है फिफ्टी परसेंट से, तो you will be profitable easily. अब इसको अगर आपको बड़ा होल्ड करना है, this is this is what level eight fifty का लेवल है। इसके बाद मैंने क्या बोला, you will book at what around, ये तो एट ट्वेंटी या एट टेन के आसपास आपको देखना पड़ेगा पहला टारगेट। देखो डायरेक्टली मार्केट कहाँ रुका है, सीधा यहाँ पे, ठीक है, आठ सौ दस के आसपास। नाउ ध्यान से सुनिएगा इस, so first target has to be the previous swing. अगर ये आपको नहीं पता है don't worry about it, previous day high, previous day low, previous day close. ये आप देखिए, अगर ये ये तो खैर काफ़ी क्लियर है, चार्ट पे बना बनाया आ जाता है आपको ये क्या करना है। दूसरा आपको ये देखना है कोई भी हंड्रेड का मल्टीपल रहेगा, that's where you have to book, ठीक है। अब ये हो गया, दो ट्रेड इसमें काम कर गए, गिवन अस गुड प्रॉफिट्स। अब चलो हम यहाँ कहीं पकड़ते हैं इस पॉइंट पे। सो लेट्स से हमने यहाँ पे मार्केट में एंट्री मारी यहाँ कहीं, so this is gonna be an S L for us, clear cut, कोई डाउट नहीं है। अब ये एक एस एल हो जाएगा हमारे लिए यहाँ पे, राइट। सो देखो इसमें बात बहुत क्लियर है, you can't really take some random trades, कहीं भी आप ट्रेड नहीं ले सकते। ओपनिंग पे आप लोगे, let's say if you get a trade before nine forty five, maybe nine forty five कहाँ पे हुआ है, नाइन, अगर वन मिनट पे आप देख रहे हो तो साढ़े नौ काफ़ी है, साढ़े नौ के पहले आपको एक दो ट्रेड मिल गए काफ़ी है, that's it. I would suggest साढ़े नौ के पहले दो ट्रेड लो आप, मोर देन इनफ। सो ये हटा देते हैं, फाइव मिनट टाइम फ्रेम हटा ही दो। One is to one looks easy, look for trades before nine thirty, looks good या। तो नाइन थर्टी के पहले आप ट्रेड्स ले सकते हो on the on the one minute chart I would say. हम्म, तो ये जो थियोरीज है इसको एक बार हम बैक टेस्ट कर लेते हैं, बिकॉज बाकी अदरवाइज इसमें ज़्यादा क्लैरिटी आपको मिलेगी नहीं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक दिन का। So this previous day high low normally mark हो जा रहा है, प्रीवियस डे क्लोज यहाँ कहीं रहेगा, all right, this is the previous day close, इसको भी हम मार्क कर लेते हैं, रफ मार्क किया है। और अगर आप डेली पे जाओगे तो that previous day close would be, ये सारे लाइन्स हम हटा देते हैं एक बार, ठीक है, these two lines are gone. अब हम इस दिन को मेजर कर रहे हैं, so this is gonna be my previous day close, this one, ठीक है। So we are measuring fifteenth of March. अब फिफ्टींथ ऑफ मार्च कौन सा दिन है? This is fifteenth of March, correct. Fifteenth of March के लिए ये है प्रीवियस डे हाई, ये है प्रीवियस डे लो। ये आई थिंक आपको क्लियर होगा, बिकॉज देखिएगा अगर आपको ये सब चीज़ें क्लियर नहीं है so trading is not that simple either. आपको ये सब बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। देखो पहला दूसरा कैंडल कैसा बन गया, पहला कैंडल हमें इग्नोर करना है। So look for the first pattern, first pattern यहाँ पे बना, then our low is broken, ये है हमारी एंट्री। हमारा प्रीवियस डे हाई काफ़ी क्लोज है, this is given 0.57, so we can't really book this, but 0.1 again देखो 0.1 से ही पलटा है। So one thing is pretty clear, ये जो शुरू में ट्रेड्स मिल रहे हैं ना ये ट्रैफिक लाइट के हिसाब से, you are getting a pretty simple one is to one risk reward, keep an eye on that, ठीक है। उसके बाद ऑफकोर्स बड़ा दे रहा है, बड़ा मूव दे रहा है, बट यहाँ से अच्छा खासा पलट भी रहा है। सो 120 पॉइंट पलट गया, सो आपका जितना प्रीमियम रहेगा और जितनी स्पीड से पलट रहा है लग जाएंगे आपके, बिकॉज यहाँ पे ट्वीजर बॉटम बनाया है। नहीं पता क्या है, डोंट वरी अबाउट इट, ये सब चीज़ के बारे में ज़्यादा मत सोचो आप लोग, बिकॉज एडवांस आप जाना चाहोगे तो बहुत चीज़ें होती हैं। बट उसके बाद, uh, one move in the direction of the trend अगर आप ट्रेड लोगे तो it can be slightly better. यहाँ देखो previous day high has been broken in the direction of trend, हमें एक और Traffic Light Setup यहाँ पे मिला है, इनसाइड कैंडल भी बना है, तो यहाँ पे कितना अच्छा सा काम किया। बट अदरवाइज यहाँ पर रैंडमाइज ट्रेड्स तो आपको बहुत ही मिल जाएंगे। Mm, इफ़ यू कंसिडर, ये देखो, ये तो खैर नहीं है ट्रैफिक लाइट, माना नहीं चाहता इसको। यहाँ से एक और ब्रेकडाउन हुआ है हमारा, चलो इसको भी मान देखते हैं कितना हुआ है। If you consider this one as well, fresh entry की, सो यहाँ वन इज टू वन दिया है, या देखो एग्जैक्ट। सो या one is to one seems like a very sweet spot for this setup. Interesting नहीं, वन इज टू वन काफी स्वीट स्पॉट टाइप का लग रहा है। अगर हम इन दोनों को कंसिडर करेंगे, हाउ हैज दिस वर्कड, यहाँ पे चलो हमारा एक एसएल हो गया है, नो वरीज नो वरीज। चलो एक और दिन पीछे चल के हम देखते हैं। ये प्रीवियस डे क्लोज को अभी के लिए हटा दो, I am just looking at, uh, how the targets are working. And ये अगर आपको पार्ट समझ में आ रहा है या ये वाला पार्ट आपको पसंद आ रहा है, do consider liking the video, YouTube को पसंद आता है ये चीज़। सो यहाँ पे हमारा एक एसएल हो जाएगा एट दिस स्पॉट, बिकॉज पहले टाइम पे हमने वन इज टू वन तो हम यहाँ बुक नहीं कर पाए, ना ही प्रीवियस डे क्लोज के आसपास जा पाए। But if you take a re entry in this, जो कि हमारी होगी यहाँ पे हो जाएगी हमारी re entry, this is the re entry will take, right, because उसके बाद यहाँ सेटअप बना है। नो नो नो, हमारा एसएल इधर हुआ है, बिकॉज हमारी एंट्री होगी at the break of this, यहाँ एसएल होगा at this point, this SL is done. तो we can't really take a re entry just at the SL, we have to look for a fresh setup. Fresh setup हमारा कंसिडर होगा इधर, यहाँ से हाई ब्रेक हुआ, ये मूव तो जबरदस्त मिला है, one profit will look here, और वन इज टू वन पे ये भी रुका होगा आई थिंक। अगर हम ये लॉन्ग देखेंगे ना, ये देखो this is a long position, one is to one somewhere here, हाँ, तो वन इज टू वन पे थोड़ा सा हॉल्ट किया है, but this has given even a better, an even better move. चलो ठीक है, not, not a bad strategy, not too bad a strategy, but I would say add these things. Exiting थोड़ा सा मुश्किल है, तो शुरुआत के लिए अगर ये स्ट्रैटेजी आपको टेस्ट करनी है, छोटे क्वांटिटी से, क्वांटिटी से टेस्ट करो आप, previous day high, previous day low, previous day close पे इसको बुक करने का ट्राई करो आप, एंड, uh, या तो फिर 100 के मल्टीपल्स के आसपास जो भी क्लोजेस बन रहा है, जैसे इस केस में भी 100 का मल्टीपल क्या है, 480, 500 है, राइट? तो 480 के आसपास आप बुकिंग करने का देख सकते हो, 520 के आसपास आप बुक करने का देख सकते हो, because if you are scalping you can't really afford a lot of things. I mean ये एक मूव मिल गया है, ये चलो 341 पॉइंट्स का, लेकिन इसी केस में अगर आप देखोगे तो आपको एसएल भी काफ़ी बड़े बड़े देने पड़ रहे हैं। ऐसा नहीं कि छोटे एसएल मिल रहे हैं। जब आपको ऐसे 300-400 पॉइंट मिलने होते हैं ना, तो आपको 20-30 पॉइंट के एसएल नहीं मिलेंगे, आपको 100, 150, 200 पॉइंट के एसएल मिलेंगे, चाहे आप 1 मिनट पे करो या 5 मिनट्स पे। ऑलराइट, सो 5 मिनट्स पे तो आपको बहुत ही बड़े बड़े एसएल मिलेंगे, even if you go slightly back, है ना, जब थोड़ी सी वॉलेटिलिटी अगर हम कम में मानेंगे, लेट्स से जब मार्केट इतना ऐसे डाउनफॉल में नहीं था, when it was let's say somewhere here, ये देखो यहाँ वॉलेटिलिटी कैसी है, ये भी आपको 157 पॉइंट्स है यार, 157 है तो कम से कम 100 पॉइंट तो आपको इसमें देने ही पड़ेंगे। मैं ऑप्शंस की बात नहीं कर रहा, मैं निफ्टी में बात कर रहा हूँ, बट यहाँ प्रॉफिट हुआ, चलो ठीक है, अच्छी बात है। अदर डे इफ यू कंसिडर, यहाँ पे भी ठीक ठाक है। देखो अगर टेक्निकली देखा है तो 200 पॉइंट का है अपना एसएल यहाँ पे, अगर सिर्फ हाई और लो को कंसिडर करेंगे। यहाँ पे आपके एसएल्स हो गए मल्टीपल 150 पॉइंट का। तो this is not the best option buying strategy I would say कि आपको 500, 600, 1000 पॉइंट अगर पकड़ना है तो उसके लिए कितने एसएल्स देने पड़ रहे हैं आपको ये भी नोटिस करना पड़ेगा। और एक और चीज़, जब भी आपको स्ट्रैटेजी के बारे में सोचते हो, थिंक कि how easy is the algorithmic implementation of this, because majority trading जो होती है ना एल्गो बेस्ड होती है, मतलब एल्गोरिदम्स में हो जाते हैं, उनमें ही पैसा लग जाता है और ऑटोमेटिक ट्रेड करती है। ये सेटअप तो भाई बहुत ज़्यादा ईजी है एल्गोरिदम के लिए। लाइक गलती से भी अगर ये सेटअप चलता है तब तो एल्गोरिदम्स ऑलरेडी ये कर रहे हैं, और अगर एल्गोरिदम्स करना चालू कर दे तो सेटअप का एज खत्म हो जाएगा, और अगर नहीं कर रहे हैं तो फटाफट करने लग जाएंगे। जिस दिन से इलॉजिकली लॉजिकल स्ट्रैटेजी है या फिर थ्री पी एम स्ट्रैटेजी है, जिस दिन से वो मार्केट में आया है उस दिन से आप देख रहे होगे उसका चलन, उसका यूज़ कंप्लीटली चेंज हो गया। जैसे जैसे वो यूट्यूब पे जितना वायरल होता है ना, हमारे लोकल मार्केट्स में उसका वर्क कम हो जाता है। जितना सिंपल होता है strategy, for example time based implementation, it's so simple to put, opposite candles so simple to put, है ना। तो जितना कम कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रैटेजी रहेगा उतना ईजिली उसका एज उड़ जाता है मार्केट से। ऑलराइट, इसीलिए प्राइस एक्शन, स्विंग्स, डिस्क्रेशन ये सुप्रीम होते हैं। अब ये सब स्ट्रैटेजीज हैं, आप ट्राई कर सकते हो, जब तक चल रहा है तब तक चल रहा है, but there, there, there are no real rules behind this. 920 कह लो, इलॉजिकली लॉजिकल कह लो, कोई भी टाइम बेस्ड स्ट्रैटेजी आप पकड़ लो, इनके कोई रियल रूल्स नहीं रहते। ये सब कुछ आपको तभी आएगा अगर आप एक डिसिप्लिन, एक नॉलेजेबल ट्रेडर बन चुके हैं ऑलरेडी तब। Otherwise regardless of what you do, कितना ही आप स्ट्रैटेजी सेटअप देख लोगे, अगर आपके पास बेसिक्स और फंडामेंटल्स क्लियर नहीं है आपके, तो आप ट्रेडर नहीं बन पाओगे, चाहे कोई भी स्ट्रैटेजी कुछ भी बता दे कोई, है ना। और ये सब क्लियर करना, you can check out my channel, वहाँ पे प्लेलिस्ट हैं, आपको बिगनर प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, प्राइस एक्शन, कैंडल स्टिक्स, ये सब कुछ आपको वहाँ मिल जाएगा, राइट। सो होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई हो। कुछ डाउट्स हैं let me know in the comments. And, uh, ये स्ट्रैटेजी में डेफिनेटली और काफ़ी क्लैरिटी की ज़रूरत है। If that's there we can talk more on this, but until then this is it. I would say one is to one looks easier. 9:30 के पहले आप ट्रेड्स लें, एग्जिटिंग करना है तो उस हिसाब से देखें। 5 मिनट्स पे कर सकते हो आप, बट एस एल्स बड़े हो जाएंगे। एस एल्स आपको उसमें you can't really change the S else on them. बहुत ज़्यादा आर्बिट्ररी स्ट्रैटेजी है, मतलब बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स है इसमें जो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, right. So I will see you next time. Cheers.